नमस्कार मैं हूँ प्रग्या बिहारी नीज में आपका स्वागत है खब्रोक्योर बढने से पहले एक नजर सुर्ख्यों पर बिहार खेल विश्विद्याले के कूलपती के क्यासी पदों पर जल्द होगी न्युक्ती बिहार के नहरों के किनारे लगेंगे सोलर प्लांट पर्टना पॉंची एली अवराम ने भोजपूरी फिल्मों में काम करने को लेकर कहा ये दस्वी की परिक्षा के लिए 17 तक भड़ी फॉर्म दस्वी बुमराह बने पिता पतनी संजना गनीशन ने दिया बेटे को जन इसके साथ ही बरते हैं शाम तक की बड़ी खबरों की ओर वस्तार से बिहार खेल विश्विद्याले के कूलपती के एक्यासी पदों पर जल्द होगी न्युक्ती बिहार में खेल संस्कृती विख्षित करने के लिए सरकार की ओर से राज्य में खेल विश्विद्याले और खेल अकादमी अस्थापित करने की प्रक्रियाद चल रही है इसी के तहट पदवर्ग सुकृती प्रशास की निकाई के दौरा खेल विश्य विद्याली के लिए वाइस चांसलर समीत 31 और खेल अकादमी के लिए 80 पदों की सुकृती दे दी गई है इसे में विशी के चेन की फाइल मुख्यमंतरी सची वाले पहुँच चुकी है जबकि अने पदों के लिए कला संस्कृती एवं युवा विभाग के द्वारा राज्य खेल प्रादीकरन और सक्षा विभाग को पत्र लिक कर आगड़ा किया गया है आपकी जानकारी के बता दे कि राज्य में खेल विश्य विद्याले और खेल अकादमी दोनों राजगीर में स्थापित किया जाएगा मालम हो कि यह दोनों संस्थान राजगीर में बन रहे अंतराश्य क्रिकेट स्टेडियम परिसर में स्थापित किया जाएगे बिहार देज का छठा ऐसा राजे बन गया है जहां खेल विश्यविद्याल स्थापित किया जाएगा बिहार के नहरों के किनारे लगेंगे सोलर प्लांट ग्रेडा की ओर से बिहार के नहरों के किनारे सोलर प्लांट लगवाने के दिशा में काडवाई शुरू कर दी गई है बतादे के शुरूवात में राज्य के दो नहरों का चयन किया गया है जहां सोलर प्लांट लगाया जागा ऐसे में जल संसाधन विभाग से अनापती प्रम पत्र मिलने के साथ ही सोलर प्लांट लगाने की कवायत शुरू कर दी जाएगी और फिर 18 महीने के भीतर बिचली उत्पादन शुरू हो जाएंगे पतादे कि जिन दो नहरों के शुरुवात में चयन किया गया है वो मिली जानकारी के नुसार पटना जिले में बिक्रम के सोन नहर और नवादा का फुलवरिया जला से सामिल है जहां दो मेगावाट और दस मेगावाट का सोलर प्लांट लगाने की तयारी है मालू हो कि एक मेगावाट के स्थापना में औस तर चार से पांच करों रुपए का खर्च आता है इसको लेकर सरकार की यही कोशिश है कि मौजिता वीतिये वर्स में टेंडर आधी की प्रक्रिया पूरी कर ली जाए उद्योग विवा के कई पदाधिकारियों पर गिरिगाज उद्योग विवा के कई अधिकारियों पर काम की लापरवाही को लीकर सक्त कदम उठाए गया है दरसल विवा की ओर से सक्त कदम उठा लखी सराई के उद्योग विस्तार पदाधिकारी उपेंदर नाक्तिवारी और जला उद्योग केंदर सीता मढ़ी के पडियोजना प्रबंधक सहप्रभारी महाप्रबंधक विजंदर कुमार लाल को ततकार प्रभाव से निलंबित कर दिया गया है। अदम उठाई गया है। ये सभी नर्दिश उद्योग विवाग के अपर मुख्य सचीव संदीप पॉंडरी के द्वारा दिया गया है। प्रबंधक विवाग के अपर मुख्य सचीव को फोन लगाया और इस मामली को तरंत देखने का नर्देश दिया और फिर प्रधान सचीव दीपक कुमार को अपनी पास बुला कर कहा ये सब क्या हुड़ा है। तो आपको सब देखने के लिए कह चुके हैं जी बीस के लिए 200 से जादा ट्रेने रद दिल्ली जाने से पहले करे चक अगर आप भी दिल्ली जाने की सोच रहे हैं दिल्ली जाने वाले हैं यह खबर आपके लिए बता दे कि दुनिया के राष्ट अध्यक्षों के सबसे बढ़े सिखर समेल जी बीस को लेकर दिल्ली आने जाने वाले 200 से अधिक ट्रेनों को रेलवे की ओर से रद कर दिया गया है जिसमें 9, 10 और 11 सितंबर को 207 ट्रेनों को रद किया गया है इसके अलावा 36 ट्रेने ऐसी हैं जिन्हें डेलवे ने काजियाबाद, हजरत निसामुदीन, आधरशनकर, ओकला, साहिबदाबाद, जैसे स्टेक्षनों पर सौर्ट, टर्मिनेट और सौर्ट, औरिजनेट किया ह आपके जानकारी के लिए बता दे कि भारत 9 और 10 सितंबर को GB सिखर समिलन की मेजबानी करने वाला है, ऐसे में 9 से 11 सितंबर के बीच दिल्ली की यातरा करने वारे यातरियों को थोड़ा प्लान करने की जरूरत है, ताकि उन्हें किसी प्रकार की कोई परशानी का सामना ना क करना पड़े, डिंगू संक्रवित पटना के डियम से मिलने पहुंचे सीम नितीश, पिहार की राजधानी पटना के डियम डॉक्टर चंदर सेखर बीते चार दिनों से डिंगू से पिरत होने के कारण पारस अस्पताल में भरती हैं, वहीं आज उनसे मिलने बिहार के मुख इटलेट चरहाए गया, और अभी इनका इलाज चल रहा है, लेकिन उनके सिद्धी पहले से बहतर हो गई है, आपके जानकारी के बता दे कि सरकारी आंक्रों के अनुसार अब तक पटना में डिंगू के कुल 96 मरीज मिल चुके हैं, आंगनवारी केंद्र में सराब तसकरी का कारोबार, बिहार में पुनरूप से सराब बंदी है, ऐसे तो हम सभी वाकिफ है, लेकिन इसके बावजूद भी आए दिन हमें सराब तसकरी से जड़े मामले सुनने को मिलते रहते हैं, हलाक इन पर नकेल कसने के लिए उतपाद विभाग के ओर से जी तोर कोशिश की जा र का है, जहां गुप्त सूशना के आधार पर आंगनमारी केंदर से 35 का टडविदेशी सराब बरामत किया गया है, जो कि जारखन निर्मित सराब वक्यांट बीर है, इसके कीमत बाजार में 4 लाख रोपे से अधिकी आंकी जा रही है, पता अधिक इस बात की जानकारी सिकंद जमुई और बांका में लगेगा सोलर पावर प्लांट, पिहर के जमुई में 125 मेगावाट और बांका में 75 सहित कुल 200 मेगावाट छमता के सोलर पावर प्लांट लगाये जाने को लेकर, योजना से जुरी 17 जल विद्यूत निगम के द्वारा जमुई के लिए आवशक 500 एक स्कुल में राकी बनवाने वाले सक्षक सस्पेंड बिहार के एक सरकारी सक्षक के द्वारा रक्षा बंधन के दिन स्कूल में अपनी बहँ से राकी बनवाने का एक वीडियो वाइरल हो गया था बतादे किस वीडियो में सक्षक के दौरा बिहार सरकार के सक्षा विभाग के अपर मुख्य सचीव केके पार्ठक के खिलाफ कई बाते भी कही गई थी दरसल इस वीडियो में सक्षक के दौरा कहा गया था कि केके पार्ठक उनकी बेहन को रोक नहीं सकते अपने भाई को राखी बांधनी के लिए उनकी बेहन भागलपुर से खगरिया चरिया है बता दे किस वीडियो में सक्छक के दोरा अपनी बेहन से स्कूल के कैमपस में ही राखी बंदवाया जा रहा था वहीं अब सक्छक को सक्छा विवाग के अनुसंसा पर खगरिया नगर परिसत के काड़े पालक पदाधिकारी रनमीर कुमार के दोरा सस्पेंट कर दिया गया है मालुमों कि सक्षक का नाम सुनील कुमार है और यह खगरिया नगर परिसत के मतुरापूर सिर्थ मध्य विद्याले में तैनाथ है पटना पहुंची एली अवराम ने भोजपुरी फिल्मों में काम करने को लेकर कहा ये बॉलिवुड एक्रस और बिग बॉस फिल्म एली अवराम बिहार की राजधानी पटना पहुंची जहां उन्होंने दैनिक भासकर के साथ हुए साक्षातकार में बिहार को लेकर अपनी बाते रखी उन्होंने कहा कि उन्हें बिहार आकर बहुत अच्छा लगा वो अपने सो की सुटिंग के लिए पटना आई हैं और फिलाल वे पूरे बिहार को एक्स्पोर करने की कोशिश कर रही है उन्होंने बताये कि वहब तक पटना में गंगापत, मंदिर, गुरुद्वारा, बिहार म्यूजियम, एनाईटी घाट आदी जगह घूम चुकी हैं उन्होंने पटना के सरकों पर रिक्सा भी चलाया है एले ने बताये कि उन्हें बिहारी खानों का भी स्वाद लिया है जिसमने लटी चोखा का स्वाद आज भी याद है इसके रावा उनका पसंदीता स्नाक मखाना है और उन्हें मौका मिलता है तो वो मखाना को भी एक्स्प्रोर ज़रूर करेंगी वह उन्हें बोजपुरी फिल्म में काम करने को लेकर कहा कि अगर उन्हें अच्छे स्क्रिप्ट मिलती है तो वह बोजपुरी फिल्मों में ज़रूर काम करेंगी दसवी की परिक्षा के लिए 17 तक भड़े फॉर्म बिहार विद्यारे परिक्षा समीती के द्वरा मैट्रिक वार्सित परिक्षा 2024 के लिए परिक्षा फॉर्म भरने की दिथी जारी कर दी गई है बता दी कि परिक्षा फॉर्म भरने के लिए से में विद्यार्थी https kolum slash secondary.biharboardonline.com slash पर जाकर आवीदन कर सकते हैं मानमों की पोर्टल पर दो प्रकार के आवीदन पत्र अप्लोड किये गए है जिसमें सतर दो हजार तेश्योबस के लिए रेजिस्टर नियमित एवं सतंतर कोटी के विद्यार्थियों के लिए दो खंडो A और B में खंड A में एक से पंदर तक विद्यार्थी का विवरन भड़ा हुआ है जो विद्यार्थी के रेजिस्ट्रेशन विवरनों के आधार पड़ है उसमें विद्यार्थियों के द्वरा कोई भी छेर चार नहीं किया जाना है विद्यार्थी द्वरा मातर खंडबी में क्रिमंग 16-35 तक के विवर्णों को भरा जाएगा ओर्टो चालकों ने CM नितीश के आवास का किया घिराओ और्टो इस्टैन हटाने से नराज और्टो चालकों के द्वरा आज बिहार के मुख्यमंतर नितीश कुमार के आवास का घिराओ करने के लिए पटना जंक्षन के पास से एक विरोध मार्च निकाला गया पतादी के ओर्टो चालकों के संक का कहना है कि वह सुक्रवार सही अपनी मांगों को लेकर प्रदर्शन कर रहे हैं लेकिन तीश कुमार या पटना प्रिशासन के ओर से उनकी समस्याओं पर किसी तरह का कोई ध्यान नहीं दिया जा रहा इसलिए उन्होंने मुख्यमंतरी आवास का घिराव करने का निर्ने लिया है बालम हो कि सर्ताल की पज़से बीते तीन दिनों से पुर्वी पतना के सभी इलाकों में परिचालन ठप है जिससे कि लोगों को काफी परिशानियों का सामना करना पर रहा और टो रिक्सा चालक स संग के अध्यक्ष पपू यादव किनसार सरकार और प्रिशासन के ओर से ओटो चालकों को प्रतारित किया जड़ाय स्टैन हरा देने से उनकी रोजी रोटी पर असर हुआ है प्रेमचंद रंगसाला में दो दिन कला का प्रदर्शन करेंगी युवा 15 और 16 सितंबर को दो दिवसीय युवा महुस्तव को लेकर बिहार की राजधानी पटना में सित प्रीमचंद रंगसाला में जिला प्रशासन की ओर से कला नरते एवं संगीत के छेतर में बहतर प्रदर्शन के लिए एक कारेक्रम का आयोजन किया गया है ऐसे में अगर आप भी इसमें भाग लेने के एक चुक हैं और अपनी कला का प्रदर्शन करना चाहते हैं तो कारीक्रम के दिन ही सुबह में पंजियन की प्रक्रिया के दौरान अपना पंजियन करा सकते हैं बता दे किसमें 15 से 35 साल के युवा भाग ले सकते हैं आनुख इसकारीक्रम में प्रथम स्थान आनी वाली कलाकार को कला संस्कृती एवं युवा विभाक के ओर से राजय अस्तर ये युवा उतसब में भाग लेनी का मौका मिलेगा इस कारीक्रम को लेकर डीदी सी तने सुल्तानिया के दोरा जानकारी देते वे बताया गया है कि हकारीक्रम युवा वर्ग को कला एवं संस्कृती के छितर में प्रोथसाहन देली के लिए किया जा रहा है इस कारिक्रम को लेकर सभी सरकारी वनीची स्कूल कॉलेजों में पढ़ने वाले बच्चों को भाग लेने के लिए प्रबंधकों को सूचना दे दी गई है महिसे जुरी विशेश जानकारी के लिए जला खेल पताधिकारी के कारे आले से समपर्ट किया जा सकता है हरियर नाथ मंदर पहुंचे लालू राबरी लिया भोले नाथ का असरवाद आज सुभा राजर सुप्रीम लालु पुशाद यादव और बिहार के पुर्व मुख्य मंतरी वा उनकी पतनी राबरी देवी पटना से सोनपुर पहुंची जहां उन्होंने हरिहरनाथ मंदर में भगवान भोलेनाथ की पूजा अर्चना कर उनसे आसिरवाद लिया बता दी कैसा कहा जाता है कि लालु यादव और राबडी देवी का हरिहरनाथ मंदर से बहुत पुराना लगाव है लालु जब भी बिहार में होते हैं वहरिहरनाथ मंदर चाकर भगवान भोलेनाथ से आसिरवाद जरूर प्राप्त करते हैं मारम हो की लालु पुशाद याद पहली बार सोनपूर से ही विधायक बने थी और हरियरनाथ मंदर से उनकी काफी गहरी आस्थाच चुरी हुई थी वह मुका चाही मुक्य मंत्री के रूप मी हूँ या फिरेल मंत्री के रूप में वह हरीयर्नात मंदर हमी साथ जाया करते थे ऐसे में अब लालू का दिल खुशियों से भड़ा हुआ है आज हमें इतने खुशी मिली है जितनी हमने कभी सोची नहीं थी उन्होंने अपने खुशी का इजहार करते वे लिखा कि आज सुभा हमने अपने चोटे बेटे अंगत जस्परीत बुम्रा का स्वागत किया वे बहुत खुश है और अपन सवाल का जवाब दिया है उनके नाम है गोनर सन्मा, नुश्रत बनो, रंजीत मिर्शा, ननुगोलु कुमार, मुहमत फ़हीम, भारती हरी, रंगीला भान प्रकाश, धननजय कुमार, मुसकान कुमारी, नंद कुमार सिंग, सुरज कुमार, एहमद, अनुपमा कुमारी, रा आंको सब्सक्राइब करना और अगरा फेस्बूक से देखे तो पेस को फॉलो करना ना भूले, धन्यवाद